हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है Photoshop. आपने कई बार अपने दोस्तों से या आसपास के लोगों से Photoshop के बारे में ज़रूर सुना होगा। जैसा कि अगर हम बात करें फोटो एडिटिंग, फोटोग्राफी या वेडिंग फोटोग्राफी की, यहाँ तक कि फिल्म मेकिंग और एनिमेशन की, तो इन सभी में Photoshop का यूज़ किया जाता है। तो ऐसे में आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चन ज़रूर आते होंगे कि Photoshop होता क्या है, इसके बेसिक्स क्या होते हैं और Photoshop को यूज़ करने से क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्हीं टॉपिक्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आसान भाषा में बात करें तो Photoshop एक फोटो एडिटिंग और ग्राफिक बेस्ड सॉफ्टवेयर है, जिसका इस्तेमाल क्रिएटिव एंड प्रोफेशनल इमेजेस बनाने और ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट टर्म है जो मैंने अभी यूज किया है, फोटो एडिटिंग, इस पोर्शन को ध्यान से समझिएगा। एक्चुअल में फोटो एडिटिंग दो पोर्शन में बटा हुआ है, पहला वेक्टर एंड दूसरा रास्टर। वेक्टर ग्राफिक में मैथमेटिकल फंक्शन का यूज किया जाता है, जिसकी वजह से इससे बने इमेजेस को जितना भी बड़ा किया जाए वो फटती नहीं है। एग्जाम्पल के लिए पोस्टर, पैम्पलेट्स, एट्रेक्सा। आपने नोटिस किया होगा जो रोड्स पर या फिर बिल्डिंग्स पर पोस्टर लगे होते हैं वो कितने बड़े होते हैं, लेकिन फिर भी उसमें लिखावट साफ-साफ दिखाई देती है। तो इनमें वेक्टर ग्राफिक का ही यूज किया जाता है। वेक्टर ग्राफिक के लिए जो सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है वो कोरल ड्रॉ है, जिसके बारे में आपने जरूर सुना होगा। अब बात करते हैं रास्टर ग्राफिक की, जिसमें इमेज को क्रिएट करने के लिए पिक्सल्स का यूज किया जाता है। अब अगर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि पिक्सल्स क्या होता है, तो ज़रा इस इमेज को गौर से देखिए। ये एक नॉर्मल इमेज है और जब हम इसे हद से ज़्यादा जूम कर देते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिखती है। हमें लगता है कि ये इमेज फट गई है, बट एक्चुअल में ये जो छोटे-छोटे धब्बे होते हैं यही पिक्सल्स होते हैं और करोड़ों पिक्सल्स इकट्ठा होकर यानी मिलकर एक इमेज क्रिएट करते हैं। तो Photoshop एक रास्टर बेस्ड ग्राफिक सॉफ्टवेयर होता है और इससे बनने वाली इमेज के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट होते हैं, जैसे PNG, JPEG, GIF, एट्रेक्सा। अब बात करते हैं कि Photoshop के क्या-क्या फायदे हैं। तो दोस्तों, कुछ लोगों को लगता है कि Photoshop का यूज सिर्फ फोटो का एडिट करने के लिए किया जाता है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Photoshop के मल्टीपल फायदे हैं और इसका यूज भी मल्टीपल चीजों में किया जाता है। इंडस्ट्री में इसके बहुत सारे यूज हैं, जैसे कि अगर हम बात करें वेब डिजाइनर की, तो कई सारे वेब डिजाइनर Photoshop में ही पहले वेबसाइट का लेआउट तैयार करते हैं और क्लाइंट को सेंड करते हैं। अगर क्लाइंट को वेबसाइट का लेआउट पसंद आता है तब वेब डिजाइनर HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट से वेबसाइट डिजाइन करते हैं। और अगर हम बात करें ऐप डेवलपर की, तो वह भी पहले Photoshop में ही यूजर इंटरफेस तैयार करते हैं और फिर उसके बाद एप्लीकेशन डेवलप करते हैं। इसके अलावा थ्री डी गेम डेवलपर भी अपने कैरेक्टर की डिजिटल फोटो Photoshop से ही तैयार करते हैं। Photoshop से आप ऐसे सीन क्रिएट कर सकते हैं जो एक्चुअल में होते ही नहीं हैं।
फॉर एग्जाम्पल सोशल मीडिया पे आपने कई ऐसी इमेजेस देखी होंगी जिसे देखकर आप सोचने पे मजबूर हो गए होंगे कि क्या ऐसा सचमुच में होता है। तो अगर आप Photoshop सीखते हैं तो इसके बहुत सारे फायदे हैं, क्योंकि इन सभी चीज़ों में Photoshop का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, अगर आप अब जानना चाहते हो कि Photoshop किसने इन्वेंट किया, तो Photoshop दो भाइयों ने, जॉन नॉल और थॉमस नॉल ने मिलकर 1987 में इन्वेंट किया था। I hope दोस्तों Photoshop सॉफ्टवेयर से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी आपके दिमाग में कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मैं ज़रूर मेंशन कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.